हेलो दोस्तों, मैं Harish Yadav Ganga Bakri farm and poultry traders से हूं। आज मैं आपको बताऊंगा कि बकरी पालन अपनाकर आप कम से कम इन्वेस्टमेंट में कैसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट गेन कर सकते हैं। तो इसे कम पूंजी में और कम संसाधन में भी शुरू कर सकते हैं और सबसे पहले बड़ी बात कि आपको एक रोजगार रोजगार का साधन देता है, है ना। बकरियां कहीं भी कभी भी खरीदी और बेची जा सकती हैं, इसलिए ये एक ए टी एम की तरह काम करती हैं। हम इसे कम लागत में अधिक से अधिक मुनाफा कमा सकते हैं। इससे किसानों को आत्मनिर्भरता मिलती है। बकरियों का उपयोग दूध, मांस तथा चमड़े उद्योग में किया जाता है। इसका वेस्ट जो है वो खाद के रूप में उपयोग करते हैं। इसमें बहुत सारी ऐसी नस्लें होती हैं जो कम समय में तैयार हो जाती हैं और बढ़िया प्रॉफिट मिलता है। इसके मीट की डिमांड लगातार बढ़ती चली जा रही है। मैं goat farming की कुछ विशेषताएं बता देता हूं। इसमें बहुत कम इन्वेस्टमेंट लागत की जरूरत होती है। आर्थिक रूप से कमजोर व्यक्ति भी इसे शुरू कर सकते हैं। Bakri कम उम्र में अडल्ट हो जाती है। दो साल में कम से कम तीन बार बच्चे को जन्म देती है और एक बार में कम से कम दो बच्चों को जन्म देती है, जिससे कम समय में अच्छा उत्पादन होता है और इससे अच्छा लाभ अर्जित किया जा सकता है। इसलिए जो भी इच्छुक हैं वो आप बिल्कुल इसे कर सकते हैं। कम इन्वेस्टमेंट में आपको अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। अब मैं आपको कुछ स्टेप्स बताऊंगा जो एक goat farming करने के लिए, गोट फार्म स्टार्ट करने के लिए ज़रूरी होते हैं कि आपका फार्म एक ऐसी जगह पर होना चाहिए जहां पर एक गोट फार्म के लिए सारी चीज़ें आसानी से उपलब्ध हो सकें। जैसे आसानी से हरी घास मिल सके आपको, जिससे आ, हमारी फीडिंग कॉस्ट क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अच्छा ट्रांसपोर्टेशन होना चाहिए जिससे हम पशु चिकित्सा आसानी से उपलब्ध करा सकें। अगर आपका गोट फार्म आपके घर के आसपास होगा तो आप कोई भी चीज़ ले जा सकते हैं और ला भी सकते हैं, है ना। इसके लिए आपको एक चौबीस घंटे फुल टाइम लेबर की भी जरूरत पड़ेगी, है ना। तो इन सारी चीज़ों को आप मद्दे मद्देनजर रखते हुए आप अपना एक गोट फार्म स्टार्ट कर सकते हैं। अब मैं goat farming के कुछ फायदे बता देता हूँ कि क्या क्या फायदे होते हैं goat farming से। वैसे goat farming कैसे तो बहुत फायदे हैं, परंतु अगर आप एक सक्सेसफुल गोट फार्मर बनना चाहते हैं तो इन बातों पर आपको विशेष ध्यान देना चाहिए। जैसे उनके खाने पीने की व्यवस्था, उनका स्वास्थ्य तथा उनका साफ सफाई, इन बातों पर आपको विशेष ध्यान देना होगा। कुछ और भी बातें हैं और कुछ और भी फायदे हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। एक गोट फार्म को स्टार्ट करने के लिए हमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट, एक कैपिटल की ज़रूरत नहीं होती है। एक मध्यम वर्ग का किसान भी इसे आसानी से शुरू कर सकता है।
इससे ज़्यादा जगह की ज़रूरत नहीं होती है। अगर हम दूसरे जानवरों की तुलना में देखें, जैसे गाय, भैंस, इसकी तुलना में इसमें कम जगह की ज़रूरत पड़ती है। Bakri एक बहुत देसी जानवर है। इससे हमें दूध, मांस, स्किन, फाइबर तथा खाद मिलता है। इसमें दूसरे जानवरों की तुलना में बीमारियां कम होती हैं। बीमारियां कम होती हैं तो अपना खर्चा कम होगा। ये हमें आसानी से सस्ते दाम पर मिल जाती हैं। इनकी देखरेख करना दूसरे जानवरों की तुलना में आसान होता है। और सबसे अहम बात, जितना हम एक Bakri में इन्वेस्ट करते हैं उससे कहीं ज़्यादा हमको इससे प्राप्त होता है, इससे मिलता है हमको, जिससे रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट बहुत अच्छा होता है। देखा जाए तो दो Bakri और एक बकरा चार साल में चालीस बच्चे दे सकते हैं, तो रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट भी बहुत अच्छा है। अब मैं कुछ इसकी हाउसिंग के बारे में, इसके फार्म कंस्ट्रक्शन के बारे में आपको बताऊंगा। गोट रखने के लिए एक शेड की जरूरत होती है। कॉमर्शियल प्रोडक्शन के लिए हमें शेड या हाउसिंग की जरूरत पड़ती है, जिसमें वेंटिलेशन और पानी की व्यवस्था होनी चाहिए। फार्म का कंस्ट्रक्शन जो हो वो विंड डायरेक्शन को देखकर करना चाहिए। फार्म हमें तीन सेक्शन में करना जरूरी है, जहां पर हम पहला सेक्शन लेते हैं नाइट स्टे, जहां पर बकरियों को रात पर रोका जाता है, रात में रोका जाता है। दूसरा आता है फीडिंग एरिया, जहां पर खाना खाने के लिए अपन क्या करते हैं, उनको रोकते हैं। और तीसरा होता है ओपन एरिया, जो उनको टहलने के लिए दिया जाता है। फार्म बनाते समय आपको इस बात का विशेष रूप से ख्याल रखना है कि फार्म कंस्ट्रक्शन के टाइम पर आपका जो कैपिटल है वो कम से कम इन्वेस्टमेंट किसमें हो, आपके फार्म कंस्ट्रक्शन में हो, क्योंकि एक फार्म कंस्ट्रक्शन पे आपका एक डेड मनी के रूप में चला जाएगा, जिसको रिकवर करना थोड़ा सा लॉन्ग ड्यूरेशन पर रिकवर होता है, है ना। तो आप, मेरा ये रिक्वेस्ट निवेदन है आपसे कि आप अपना ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट जो है अपनी ब्रीड पर करें, वो ज़्यादा प्रॉफिटेबल रहेगा। अब आ जाते हैं इनकी इसकी फीडिंग के ऊपर। देखिए, बकरियों को खाना खिलाने के दो तरीके होते हैं। या तो आप पहला जो इन्हें घुमाकर खिला दीजिए, या स्टॉल फीडिंग कराएं, या फिर एक एरिया में कवर्ड करके इनको घास लगाकर उनको चराकर खिलाएं। और मेरे हिसाब से स्टॉल फीडिंग बहुत इफेक्टिव तरीका रहता है, बहुत अच्छी ग्रोथ होती है, इससे बीमारियां आने के भी चांसेस कम होते हैं। इसके साथ साथ हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि फार्मर के पास किस चीज़ की उपलब्धता ज़्यादा रहती है, किस कौन भी कौन सी चीज़ उसे बारह महीने मिल सकती है, है ना, वो चीज़ खिलानी चाहिए। आप सूखी घास पर आप चने, मसूर, राहर इनका भूसा दे सकते हैं। हरी घास में आप बरसीम, एस एस जी इनका मिक्स्ड रेशियो मिलाकर आप दे सकते हैं, सिक्सटी फोर्टी सेवेंटी थर्टी इस और अगर आप चाहें तो सप्लीमेंट भी ऐड कर सकते हैं। सप्लीमेंट में आपका आ जाने आ जाएंगे, है ना, चना, बाजरा, मक्का, गेहूं, ये सारी चीज़ें भी आप दे सकते हैं। साथ में आप मिनरल ब्लॉक ऐड कर सकते हैं और भी बहुत सारी नमक वगैरह आते हैं, साल्ट वगैरह आते हैं, उनसे उनको आप ऐड करके इनमें आप दे सकते हैं। मैं आपको बता दूं गोट ब्रीड्स के बारे में कि जो इंडियन गोट ब्रीड्स हैं उन वो कौन कौन सी हैं और कहाँ कहाँ पर कौन कौन सी ब्रीड जो है वो प्रॉफिटेबल होती हैं। तो सबसे पहली बात कि ब्रीड का सिलेक्शन करते समय आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना पड़ेगा कि आपके यहाँ का क्लाइमेट कैसा है, उसके हिसाब से आप अपने गोट का सिलेक्शन करिए, है ना। इंडिया में ज़्यादातर पाई जाने वाली जो बकरियां हैं, जो ज़्यादा प्रॉफिटेबल बकरियां हैं, वो हैं सिरोही, जमुनापारी, अजमेरी, अलवर, कोटा, सोजात, बीटल, ब्लैक बंगाल, उस्मानाबादी, बरबरी, ये सारी। विशेष तौर पर आपको ध्यान देना है कि आपको अपने क्लाइमेट के हिसाब से आपको अपनी बकरियों का सिलेक्शन करना है। डिटेल में मैं आपको बकरियों के बारे में एक नया वीडियो पर नया वीडियो शेयर करूंगा, उसमें डिटेल डिस्क्रिप्शन रहेगा पर्टिकुलर ब्रीड के बारे में। अब मैं आपको बता देता हूं इनके थोड़ा सा वैक्सीनेशंस के बारे में, कौन कौन सी वैक्सीनेशंस अपन को करनी होती हैं और कौन कौन सी चीज़ें जरूरी हैं। बहुत सारी बीमारियां वायरल रूप से फैलती हैं तो इनके लिए अलग अलग वैक्सीनेशन की जरूरत पड़ती है। जैसे पी पी आर जो रानीखेत बुखार के लिए उपयोग किया जाता है, F M D foot and mouth disease के लिए, मतलब खुरपखा मुखपखा, इसके लिए उपयोग किया जाता है। ई टी बी हो गया, बी क्यू एच एस, ये सारी चीज़ों ये को अपन को बकरियों को देना पड़ता है। अब आ जाता है अपन, है ना, बात करते हैं उनकी देख रेख की। तो भाई देख रेख के लिए अपन को ये करना है कि जैसे अब अलग अलग फ्लॉक पर अपन को अलग अलग बकरियों को रखना है। जैसे ब्रीडर आपको अलग रखना है, उनको डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आने देना है बकरियों के। फिर प्रेग्नेंट बकरी हैं तो उनका फ्लॉक अलग बनाना है, छोटे बच्चे हैं तो उनके फ्लॉक आपको अलग बनाना है। और जो भी बकरियां आप अपने फार्म में रखेंगे सब अलग अलग फ्लॉक वाइज रखेंगे, सारे मिक्स नहीं करेंगे आप इनको, है ना। तो इन इस तरीके से आपको अपना फार्म का कंस्ट्रक्शन करना है। और कोई भी जानकारी आपको अगर चाहिए तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पर कमेंट कर सकते हैं, मुझे कमेंट से बता सकते हैं। मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर शेयर किया हुआ है, मेरा पहला वाला वीडियो आप देखकर पता कर सकते हैं। मैं एक बार फिर से बता देता हूं, है ना। और मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है nine four seven nine double five two seven one zero. आप मुझे व्हाट्सएप पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरा नंबर है nine five double two seven zero nine one seven one, है ना। इन सारी चीज़ों को आपको विशेष तौर पर ध्यान देना है। एक बार मैं और आपको बता देता हूं कि देख रेख करते समय आपको कौन सी चीज़ें, सारी चीज़ों का ख्याल रखना है। आपका जो Goat ब्रीड्स हैं उनको अलग अलग, जैसे आपने सिरोही, जमुनापारी, अजमेरी, तीन ब्रीड्स के साथ अगर आप गए तो तीनों ब्रीड्स के जो फ्लॉग हैं ये आपको अलग अलग होने चाहिए। सभी के पर्टिकुलर आपको ब्रीडर अलग अलग रखने पड़ेंगे और ब्रीडर को सभी को डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं रखना है। आपको जब ये Bakri वगैरह से आपको मीटिंग करानी हो तभी आप कर सकते हैं, है ना, इनको ला सकते हैं। और इनको ये भी है कि अपने फार्म को कैसे रखना है, तो फार्म को साफ सुथरा रखना है, है ना, ताकि आपको क्या कर सकें, आपको किड्स का फ्लॉग अलग करना है, बकरियों का फ्लॉग अलग करना है। इस तरीके से आपको अपना फार्म कंस्ट्रक्ट करना है, है ना, आपको फार्म कंस्ट्रक्ट करना है, इस तरीके से आपको अपना फार्म कंस्ट्रक्ट करना है। मैं बता दूं, आपको कोई भी जानकारी चाहिए हो आप मुझे मेरे चैनल पर सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए मेरे चैनल को, लाइक करिए और कमेंट करिए। जो भी जानकारी आपको चाहिए मुझे आप शेयर कर सकते हैं, है ना। Thank you, thank you sir, thank you very much.